आप सबका हमारे चैनल में स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले jain dharm के बारे में। jain dharm के प्रथम या पहले संस्थापक जो थे अथवा पहले तीर्थंकर थे वो ऋषभ देव थे। ऋषभ देव को प्रथम तीर्थंकर माना गया। jain dharm के तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ थे, जो कि इक्ष्वाकु वंशीय राजा अश्वसेन के पुत्र थे। पार्श्वनाथ को तीस वर्ष की अवस्था में ही वैराग्य उत्पन्न हुआ, जिस कारण गृह त्याग कर वे संन्यासी हो गए। महावीर स्वामी jain dharm के चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थंकर हुए। इनके समय काल में ही jain dharm चरम सीमा पर था। महावीर का जन्म 540 ईसा पूर्व कुंडग्राम वैशाली में हुआ था। इनके पिता सिद्धार्थ थे, जो कि ज्ञात्रिक कुल के सरदार थे, और माता त्रिशला लिच्छवी राजा चेटक की बहन थी। महावीर की पत्नी का नाम यशोदा और पुत्री का नाम अनोजा प्रियदर्शनी था। महावीर के बचपन का नाम वर्धमान था। महावीर ने तीस वर्ष की उम्र में माता पिता की मृत्यु के पश्चात अपने बड़े भाई नंदीवर्मन से अनुमति लेकर संन्यास जीवन को स्वीकारा था। बारह वर्ष को की कठिन तपस्या के बाद महावीर को जृंभिक के समीप ऋजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे तपस्या करते हुए संपूर्ण ज्ञान का बोध हुआ। इसी समय से महावीर जिन अथवा विजेता, अरहत अथवा पूज्य और निर्ग्रंथ अथवा बंधनहीन कहलाए। महावीर ने अपना उपदेश प्राकृत भाषा में दिया। प्राकृत भाषा को अर्धमागधी भाषा भी कहा जाता था। महावीर के प्रथम अनुयायी उनके दामाद, उनकी बेटी प्रियदर्शनी के पति जामिल बने। प्रथम जैन भिक्षुणी नरेश दधिवान की पुत्री चंपा थी। महावीर ने अपने शिष्यों को ग्यारह गणधरों में विभाजित किया था। आर्य सुधर्मा अकेला ऐसा गंधर्व था जो महावीर की मृत्यु के बाद भी जीवित रहा और जो jain dharm का प्रथम थेरा या मुख्य उपदेशक हुआ।
पहली जैन सभा पाटलिपुत्र में 322 ईसा पूर्व में हुई, जिसका नेतृत्व भद्रबाहु और स्थूलभद्र ने किया। इसी सभा के बाद जैन धर्म दो भागों में विभाजित हो गया, श्वेतांबर अथवा जो सफ़ेद कपड़े पहनते हैं और दिगंबर जो एकदम नग्न अवस्था में रहते हैं। भद्रबाहु के शिष्य दिगंबर और स्थूलभद्र के शिष्य श्वेतांबर कहलाए। दूसरी जैन सभा 512 ईस्वी में वलभी में हुई। वलभी गुजरात में स्थित है। वलभी नामक स्थान पर देवर्धि समाश्रवण की अध्यक्षता में संपन्न हुई। मुख्यतः जैन धर्म में ही त्रिरत्न है, बौद्ध धर्म में ऐसा नहीं है। जैन धर्म के तीन त्रिरत्न के बारे में हम पढ़ेंगे। पहला रत्न सम्यक दर्शन, दूसरा सम्यक ज्ञान, तीसरा सम्यक आचरण। त्रिरत्न के अनुशीलन में निम्न पांच महाव्रतों का पालन अनिवार्य है। अहिंसा, सत्यवचन, अस्तेय, अपरिग्रह एवं ब्रह्मचर्य, इनका पालन करना आवश्यक माना गया। जैन धर्म में ईश्वर की मान्यता नहीं है। जैन धर्म में आत्मा की मान्यता है। महावीर पुनर्जन्म एवं कर्मवाद में विश्वास करते थे। महावीर जो थे वो पुनर्जन्म और कर्मवाद में ही विश्वास करते थे। जैन धर्म के सप्तभंगी ज्ञान के अन्य नाम सवादवाद, स्यादवाद और अनेकांतवाद हैं। जैन धर्म ने अपने आध्यात्मिक विचारों को सांख्य दर्शन से ग्रहण किया। जैन धर्म मानने वाले कुछ राजा थे उदयन, वंदराजा, चंद्रगुप्त मौर्य, कलिंग नरेश, खारवेल, राष्ट्रकूट राजा अमोघवर्ष और चंदेल शासक। मैसूर के गंगवंश के मंत्री चामुंड के प्रोत्साहन से कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में दसवीं शताब्दी के मध्य में एक विशाल बाहुबली की मूर्ति, गोमतेश्वर की मूर्ति का निर्माण किया गया। खजुराहो के जैन मंदिरों का निर्माण चंदेल शासकों द्वारा करवाया गया। मौर्योत्तर युग में मथुरा jain dharm का प्रसिद्ध केंद्र हुआ करता था। मौर्योत्तर काल यानी मौर्य साम्राज्य के शासनकाल में मथुरा jain dharm का मुख्य केंद्र था। जैन तीर्थंकरों की जीवनी भद्रबाहु द्वारा रचित कल्पसूत्र में स्थित है, यानी कल्पसूत्र जो पुस्तक है वो भद्रबाहु द्वारा रचित की गई है। जैन तीर्थंकरों में संस्कृत का सबसे अच्छा विद्वान नयनचंद्र था। मथुरा कला का संबंध jain dharm से है। बहत्तर वर्ष की आयु में महावीर की मृत्यु अथवा इसका निर्वाण चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में बिहार राज्य के पावपुरी, पावापुरी में हो गई। पावापुरी राजगृह में स्थित है। मल्ल राजा सस्तीपाल के राजप्रसाद में महावीर स्वामी का को निर्वाण प्राप्त हुआ था। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।